Hello students, welcome to my YouTube channel computer speed. Dear students, video को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, लाइक वाले बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में शेयर वाले आइकन पर क्लिक करके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, बेल आइकन को जरूर हिट करिएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट प्राप्त हो सके। ओके स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि आज की इस वीडियो में हम लोग software के बारे में पढ़ने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि आज की इस वीडियो में हम लोग software के बारे में पढ़ने वाले हैं कि software क्या होता है। सो स्टूडेंट्स, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, थोड़ा ध्यान दीजिए, ऊपर यहाँ पे रिटर्न किया गया है, थोड़ा ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, what is software. Software क्या होता है स्टूडेंट, इसके बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। सो स्टूडेंट, थोड़ा ध्यान दीजिए क्या लिखा है, software is a collection of data. Students, ये कह रहा है कि जो software होता है वो डेटाओं का क्या होता है, कलेक्शन होता है, यानी संग्रह होता है। ठीक है, आर या फिर क्या होता है, कंप्यूटर के इंस्ट्रक्शंस का क्या होता है, संग्रह होता है। कंप्यूटर यहाँ पे software जो होता है स्टूडेंट, या ओनली आप software बोलो तो software किसे कहेंगे, software जो होता है निर्देशों का या डेटाओं का क्या होता है, कलेक्शन होता है। ओके स्टूडेंट्स, कह रहा है that tell the computer how to work, जो क्या करता है, ये बताता है कि कंप्यूटर किस तरीके से काम आपका करेगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आप यह किस प्रकार से आपको कार्य को करना है, software का काम यहाँ पे कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देना है। इट मीन्स कहने का मतलब हो गया स्टूडेंट्स कि software के माध्यम से ही हम लोग कंप्यूटर को समझा पाते हैं कि आपको क्या कार्य करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, यानी software के माध्यम से ही हम लोग ये बताते हैं कि हमें क्या काम करना है। सो स्टूडेंट्स, नीचे दिया गया है इन अदर वर्ड, दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें यहाँ पे software को, तो software is not physically, software की कोई फिजिकल बनावट नहीं होती, कोई शारीरिक बनावट नहीं होती है। बट वी कैन सी, लेकिन हम लोग उसे क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, देख सकते हैं ना। फील कैन नॉट टच, हम उसका अनुभव भी कर सकते हैं लेकिन उसे हम छू नहीं सकते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, ठीक है, उसे हम लोग software कहते हैं। software की कोई फिजिकल बनावट नहीं होती है, हम उसे देख सकते हैं, हम उसका अनुभव भी कर सकते हैं, लेकिन हम उसे छू नहीं सकते हैं। वो क्या बोले जाते हैं स्टूडेंट्स, उसे हम software कहेंगे ना। ओके स्टूडेंट्स, उसी चीज़ को नीचे यहाँ पे हिंदी में राइट किया गया है, थोड़ा ध्यान से देखो। software संग्रह होता है डेटा और इंस्ट्रक्शन का। ठीक है, software क्या होता है, संग्रह होता है डेटा और इंस्ट्रक्शन का, जो यह निर्धारित करता है कि कंप्यूटर किस प्रकार से कार्य करेगा। ओके स्टूडेंट्स, देखो ऊपर वाली चीज़ों को नीचे मेंशन किया गया है हिंदी में। सो स्टूडेंट्स, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि software क्या होता है। software डेटा और यहाँ पे इंस्ट्रक्शन का क्या होता है, एक संग्रह होता है जो निर्धारित करता है कि कंप्यूटर किस तरीके से आपका कार्य करेगा। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पे ध्यान से देखो और क्या दिखाया जा रहा है यहाँ पे, software की कोई फिजिकल बनावट नहीं होती है। देखो तो स्टूडेंट्स, जो नीचे वाले ऑप्शन से वही बता रहा है कि फिजिकल बनावट नहीं होती, यानी शारीरिक बनावट नहीं होती है, लेकिन हम उसे देख सकते हैं, उसका अनुभव भी कर सक किया जा सकता है, लेकिन हम उसे छू नहीं सकते हैं। उसे क्या कहेंगे, software कहेंगे ना। स्टूडेंट्स, यदि आप कंप्यूटर चलाते हो तो आपको तो पता ही होगा कि software का कोई आकार नहीं होता है, ठीक है, छोटा बड़ा किसी भी आकार में फैल सकता है। प्लस हम लोग क्या करते हैं, software को देख सकते हैं, लेकिन हम उसको छू के ये नहीं बता सकते कि software होता कैसा है। सो स्टूडेंट्स, आई होप आपको समझ में आया होगा जो मैंने यहाँ पे software के बारे में आपको यहाँ पे बताया है। ओके स्टूडेंट्स, आइए कुछ आगे देखते हैं software के बारे में। स्टूडेंट्स ध्यान से देखो, एग्जाम्पल ऑफ software, यहाँ पे बताया जा रहा है कि software के उदाहरण के रूप में कि software किसे कहते हैं स्टूडेंट्स। तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, आप पढ़े हो गए M S paint. M S paint क्या है, एक software है ना। एम एस पेंट का पूरा नाम क्या होता है, माइक्रोसॉफ्ट पेंट स्टूडेंट्स, जिसमें हम लोग अपनी ड्राइंग को क्या करते हैं, तैयार करते हैं। ठीक है, बच्चों को सिखाने के लिए, ड्राइंग्स बनाने के लिए एम एस पेंट का हम लोग प्रयोग करते हैं। सो पेंट क्या है आपका, एक प्रकार का software है। नोटपैड भी आप देख रहे हो, ये भी एक software है स्टूडेंट, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, सिंपली टाइपिंग वगैरह करते हैं या फिर क्या करते हैं, कुछ भी राइट करते हैं। ठीक है, तो नोटपैड भी क्या है, एक software है। माई कंप्यूटर्स, जिस पे क्लिक करने से स्टूडेंट्स माई कंप्यूटर खुल जाता है आपका, और जिसमें आपको कंप्यूटर की सारी ड्राइव दिखाई देती हैं, C D E D, C drive, E drive, D drive, सारी ड्राइव्स होती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, जिनके द्वारा हमें कोई भी काम करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें करते हैं। इसी प्रकार से क्रोम भी एक प्रकार का software स्टूडेंट्स, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, गूगल क्रोम ना। गूगल क्रोम का क्या मतलब हो जाएगा स्टूडेंट्स, जिसके द्वारा आप इंटरनेट चलाते हो ना, वो क्या है आपका यहाँ पे एक software है स्टूडेंट्स। ठीक है, एम एस ऑफिस ऑफिशियल काम के लिए यूज किया जाता है, ये भी एक software है। फोटोशॉप फोटो संबंधित रिलेटेड कार्य करने के लिए यूज करते हैं, तो फोटोशॉप भी एक क्या है, software है। स्टूडेंट्स, जितनी विंडोज आती हैं वो सब भी क्या होते हैं, software ही होते हैं ना। चाहे विंडो हो सेवन हो गया, विंडोज एक्स पी हो गया, विंडो एट हो गया, विंडो टेन हो गया, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं स्टूडेंट्स, आपके software होते हैं। स्टूडेंट्स, कंप्यूटर में चलता हुआ प्रोग्राम software ही होता है ना स्टूडेंट्स। मोबाइल्स में चलता हुआ प्रोग्राम भी software है, यानी कंप्यूटर चाहे मोबाइल, ठीक है, किसी में भी अगर कोई प्रोग्राम चल रहा है तो वो software का ही रूप है स्टूडेंट्स। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि software किसे कहते हैं, और software के उदाहरण के रूप में मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि जैसे पेंट हो गया, नोटपैड हो गया, माई कंप्यूटर हो गया, क्रोम हो गया, गूगल क्रोम हो गया, एम एस ऑफिस हो गया, फोटोशॉप हो गया, विंडो हो गया, ये सारे क्या है स्टूडेंट्स, software के उदाहरण है ना। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स हम आपको आज की वीडियो में बस इतना ही बता रहे हैं। अगली वीडियो में स्टूडेंट्स हम लोग software के कैटेगरी के बारे में पढ़ेंगे कि software कितने टाइप्स के होते हैं। सो स्टूडेंट्स इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा और software को समझ लीजिएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा स्टूडेंट्स, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट प्राप्त हो सके। Okay students, computer speed channel की वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.